हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे दो वैकेंसियों के बारे में। देखिए, पहली जो vacancy है वो One Stop Centre Bihar के तहत जो है यहाँ पे रिक्वायरमेंट निकाली गई है और दूसरी जो रिक्वायरमेंट है वो Bharthiyar University के तहत जो है यहाँ पे रिक्वायरमेंट आई है। दोनों के बारे में डिटेल चर्चा करेंगे कि One Stop Centre के तहत कौन कौन सी वैकेंसियाँ हैं और Bharthiyar University के तहत कौन कौन सी पोस्टों की रिक्वायरमेंट आई हैं। इसके लिए आपको क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, कब से फॉर्म अप्लाई की जाएंगी, एप्लीकेशन फी क्या होंगी, syllabus क्या होंगी, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होंगी, कैसे आप फॉर्म को फिल करेंगे, ऑल टू ऑल डिटेल्स इस वीडियो में कवर करेंगे। अगर आपको नई वैकेंसियों की जानकारी चाहिए, चैनल पर पहली बार विजिट किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस पोस्ट की डिटेल जानकारी आपको गूगल में टाइप करना होगा newjobupdate.co.in। आप इस वेबसाइट पर पहुंचेंगे, लेटेस्ट नोटिफिकेशन में दोनों पोस्टों की जानकारी आपको मिल जाएंगी। चलिए हम डिटेल नोटिफिकेशन पे चलते हैं और इसकी पूरी जानकारी आपको बताते हैं। तो यहाँ पे जो है Tamil Nadu state child protection society के तहत जो है यहाँ पे रिक्वायरमेंट आई है फील्ड इन्वेस्टिगेटर की। 5 सीटों की रिक्वायरमेंट आई है। पेमेंट आपको 12,000 रुपये पर मंथ मिलेंगे। इसके लिए मास्टर डिग्री जो है, मास्टर या बैचलर डिग्री जो है साइकोलॉजी के तहत, सोशोलॉजी के तहत या सोशल वर्क के तहत जो है होनी चाहिए। अगर आपको पहले से एक्सपीरियंस है फील्ड में तो आपको प्रीफरेंस दी जाएंगी। यहाँ पे क्या क्या आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी होंगी उसकी डिटेल्स दी गई हैं। यहाँ पे आपको डाटा को कलेक्ट करना होगा फील्ड वर्क एंड इंटरव्यू से, उसके बाद मेंटेन करना है accurate record and managing data sheet, उसके बाद एरिया का जो है डाटा कलेक्शन करना है, उसकी डिटेल्स यहाँ पे दी गई हैं। तो यहाँ पे फील्ड इन्वेस्टिगेटर के लिए जो है आपको कोई TADA आपको नहीं मिलेंगे। इसको अप्लाई करने के लिए आपको जो है एक बायोडाटा रिज्यूम को बना लेना है, साथ ही साथ अपनी क्वालिफिकेशन डिटेल्स जो है उसकी मार्कशीट सर्टिफिकेट, अगर आपके पास कोई वर्किंग एक्सपीरियंस है तो उसकी जो है डिटेल्स को सेल्फ अटेस्टेड करके जो है आपको दिए गए जो है पते पे जो है आपको मेल करनी है। तो मेल आपको इस ईमेल आईडी पे जो है आपको अप्लाई कर देना है। अप्लाई करने की लास्ट डेट जो है 13 फरवरी 2024 रखी गई है। तो आप लोग जो है अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो इसके लिए आपको जो है बायोडाटा के साथ आपकी जो है एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, क्वालिफिकेशन डिटेल्स, एक आईडी प्रूफ जो है दिए गए इस ईमेल आईडी पे जो है आपको सेंड कर देनी है। अगर आपका रिज्यूम जो है शॉर्टलिस्टेड होता है तो आपको जो है इंटरव्यू के लिए बुलाए जाएंगे, उसके बाद आपकी सिलेक्शन की जाएंगी। तो इस तरह से जो है आप यहाँ पे फील्ड इन्वेस्टिगेटर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी एप्लीकेशन फ़ी आपको नहीं लग रहे हैं, सिंपली आपको रिज्यूम और सर्टिफिकेट को जो है आपको मेल करनी है। दूसरी जो रिक्वायरमेंट यहाँ पे आई है समाहरणालय भोजपुर बिहार के तहत जो है रिक्वायरमेंट आई है One Stop Centre के तहत। यहाँ पे जो रिक्वायरमेंट आई है मनोसामाजिक परामर्शी महिलाओं के लिए आई है, जिसके लिए आपको मनोविज्ञान, तंत्रिका विज्ञान या न्यूरो साइंस में स्नातक डिग्री होनी चाहिए। कार्य अनुभव तथा प्राथमिकता डिटेल्स यहाँ पे दी गई हैं। अगर आप सेम फील्ड में काम किए हैं तो आपको यहाँ पे प्रीफरेंस प्राथमिकता दी जाएंगी। एक सीटों की रिक्वायरमेंट है, पेमेंट आपको 22,000 रुपये दी जाएंगी। उसके बाद यहाँ पे कंप्यूटर ज्ञान युक्त कार्यालय सहायक की रिक्वायरमेंट है। कंप्यूटर IT में डिप्लोमा डिग्री होनी चाहिए। एक सीटों की रिक्वायरमेंट है, 17,000 रुपये पेमेंट मिलेंगी। यहाँ पे पारा लीगल पर्सन अधिवक्ता की रिक्वायरमेंट है। इसके लिए कानून में स्नातक डिग्री आपके पास होनी चाहिए। 8,000 प्लस EPF ESI जो है इसमें आपको दे नहीं होगा। इसकी डिटेल्स यहाँ पे ली गई हैं, दी गई हैं। यहाँ पे जो है नेक्स्ट जो पोस्ट है वो पारा मेडिकल पर्सन अंशकालिक महिला के रिक्वायरमेंट है। इसके लिए भी आपको पारामेडिक्स में जो है प्रोफेशनल डिग्री या डिप्लोमा डिग्री होनी चाहिए। 8,000 रुपये पेमेंट दी जाएंगी। यहाँ पे मल्टी पर्सन वर्कर कुक की रिक्वायरमेंट है, मैट्रिक पास आउट होनी चाहिए। यहाँ पे 13,000 रुपये पेमेंट आपको दी जाएंगी। सुरक्षा प्रहरी रात्रि प्रहरी की रिक्वायरमेंट है, मैट्रिक पास आउट होनी चाहिए, 13,000 रुपये पेमेंट मिलेंगी। यहाँ पे एज की बात करें तो अगर आप अनारक्षित वर्ग से बिलोंग करते हैं तो 37 साल तक फॉर्म को फिल कर पाएंगे। यहाँ पे जो है पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग जो है 40 साल तक जो है पुरुष महिला फॉर्म को फिल कर पाएंगे। अनारक्षित वर्ग महिला जो है 40 साल तक फॉर्म को फिल कर पाएंगी। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति पुरुष महिला 42 साल तक फॉर्म को फिल कर पाएंगे। इसको भी अप्लाई करने के लिए जो है आपको जो है अपनी रिज्यूम, अपनी शैक्षणिक योग्यता, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट की मार्कशीट सर्टिफिकेट, साथ में एक आईडी प्रूफ को जो है सेल्फ अटेस्टेड करके आपको दिए गए ईमेल आईडी पे जो है मेल करनी है। देखिए यहाँ पे ईमेल आईडी दी गई है, इस ईमेल आईडी पे जो है आपको सारी डिटेल्स को भेजने हैं। अगर आपका रिज्यूम शॉर्टलिस्टेड होता है तो आपको जो है इंटरव्यू के लिए बुलाए जाएंगे। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस जो है कंप्लीट की जाएंगी। तो इस तरह से दो रिक्वायरमेंट्स जो है यहाँ पे निकल के आ रही हैं। अगर आप एलिजिबल हैं तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। डिटेल्स के लिए जो है आपको जो है इस डिस्क्रिप्शन में जो है इसका अप्लाई करने का लिंक जो है और डिटेल नोटिफिकेशन के लिंक भी जो है आपको मिल जाएंगी। किसी तरह का क्वेरी क्वेश्चन हो कमेंट जरूर करिएगा। I hope video आपके लिए हेल्पफुल रही होंगी। इसी तरह की वीडियो चाहिए तो चैनल पर पहली बार विजिट किए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि और लोगों को जानकारी मिल सके और फॉर्म को फिल कर पाए। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।